उन्हीं दिनों में एक दूसरा अनुभव मेरे जीवन में आया। हमारे वर्धा शहर में एक स्वामी विद्यानंद नाम के एक बहुत बड़े महाराज अवतीर्ण हुए। बात फैली कि एक लंदन में एमडी एफआरसीएस मेडिकल की बड़ी डिग्री है, एक बड़ा डॉक्टर प्रैक्टिस करता था, बहुत उसकी प्रैक्टिस चलती थी। जो वर्णन हम तक पहुंचा था वो इस ढंग का था, वो कभी पैर जमीन पर नहीं टेकता है, गालीचों पर ही चलता है, इतना अमीर है, इतनी उसकी प्रैक्टिस चलती है। एक दिन उसे दृष्टांत हुआ। अब ये दृष्टांत, ये संस्कृत शब्द है, इसका मतलब होता है कि भगवान ने कुछ बात उनसे कही। उनको दृष्टांत हुआ कि भारत में हिंदू धर्म की बहुत क्षति हो रही है, उसका उद्धार करने के लिए तुमने जाना चाहिए। और फिर इस एमडी एफआरसीएस इतने बड़े लंदन के डॉक्टर ने अपनी पूरी की पूरी प्रैक्टिस बंद कर दी और जो डायरेक्टली उनका एरोप्लेन उड़ा तो ठीक हमारे वर्धा में आकर एकदम से गिर गया। अब वर्धा में तो एरोड्रम नहीं है, इसके बावजूद वो वर्धा में अवतीर्ण हुए। जैसे ही वो वर्धा में अवतीर्ण हुए, वैसे ये तीन लोगों को पहले पता चला। एक हमारे यहाँ के भाऊ देशपांडे थे, वो भी सर्वोदय से संबंधित थे, वैद्य थे, लोगों को दवाइयां देते थे, गांधीयन माने जाते थे, अपने आप को वो गांधीयन मानते थे। मेरे पिताजी के बहुत अच्छे मित्र थे। मेरे पिताजी भी सर्वोदयी, डॉक्टर वी ग कावड़े। इन तीनों लोगों ने उनको बहुत बड़ा माना। अभी वी ग कावड़े यानी कॉलेज के उपप्राचार्य, वाइस प्रिंसिपल, साथ में पीएचडी प्राप्त है। भाऊ वैद्य का भी बहुत बड़ा नाम था। मेरे पिताजी भी सोशली और पॉलिटिकली एक्टिव होने के कारण बहुत महत्व के थे। पूरा का पूरा गांव और आसपास के कई जिलों के लोग उनके चरणों पर माथा टेकने लगे। स्वामी विद्यानंद, स्वामी विद्यानंद का इतना बड़ा प्रभाव था सब लोगों पर कि वो कहेंगे उठो तो लोग उठते थे, बैठो तो बैठते थे। मेरे पिताजी उनमें से एक थे।
उन दिनों में मैं बहुत एक्टिव हो गया था। जयप्रकाश नारायण का जो संगठन था तरुण शांति सेना, उसमें काम करने लग गया था। गांव-गांव घूमकर कुछ बातें युवकों में फैलाने की कोशिश करता था। एक साल पहले तक मैं एक भी बात मुझसे ठीक ढंग से नहीं निकाल पाता था, लेकिन अभी मैंने लोगों के सामने भाषण देना शुरू किया था, अपनी बात रखना शुरू किया था, थोड़ा मुझे वॉइस आ गया था। ऐसी अवस्था में एक दिन मैं घर आया तो मैं देखता हूं कि घर में बड़े पैमाने पर लोग खाने को बैठे हैं, करीबन सत्तर अस्सी लोग हो गए, और वो खाने को बैठे हैं सब लोग, पंगत बोलते इसको, और खा रहे हैं। और उसमें एक खास पदार्थ है जिसको खीर कहते हैं। ये खीर खास कर कर श्राद्ध के दिनों में की जाती है, यानी हमारे जो पूर्वज होते हैं उनको, उनके लिए श्रद्धा व्यक्त करने के लिए वो दिन जब मनाते हैं उस दिन में वो ये खीर का आयोजन किया जाता है। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि सत्तर अस्सी लोग खाना खा रहे हैं, खीर खा रहे हैं। मैं माँ को पूछता हूँ क्या है अपने घर में? अब मेरे घर में ऐसी उटपटांग बातें हमेशा चलती थी, फिर भी मैंने पूछा, माँ मुझ पर गुस्सा हो गई। माँ कहें कि तुम्हारा घर में ध्यान नहीं होता है, पता है तुम्हें तुम्हारे पिताजी मर रहे थे, उनको स्वामी विद्यानंद ने बचाया, और फिर जो तुम्हारे पिताजी मर रहे थे उनकी आत्मा के शांति के लिए ये श्राद्ध का प्रोग्राम है। अब मैं देख रहा हूं कि मेरे पिताजी स्वामी विद्यानंद बैठे, वो खाना खा रहे हैं, उनके सब भक्त खाना खा रहे हैं, मेरे पिताजी खाना खा रहे हैं, भाऊ देशपांडे खाना खा रहे हैं, स्वामी विद्यानंद के बगल में ही मेरे पिताजी बैठे हैं, वो जिंदा है, खाना खा रहे हैं, और मेरी माँ कह रही है कि तुम्हारे पिताजी का मरने वाली आत्मा का श्राद्ध है, इसलिए वो खाना खा रहे हैं। अब मेरी समझ में नहीं आ रहा था। अब मेरा थोड़ा विचार करने का जो तरीका है, मैं बदल चुका ऐसा नहीं बोलूंगा, शुरू हुआ था, क्योंकि हमारे समाज में जिस ढंग से संस्कार किए जाते हैं उसमें विचार करने की प्रक्रिया ही शुरू नहीं होती। अब मैं तरुण शांति सेना में एक्टिव हुआ था। आचार्य दादा धर्माधिकारी जैसा व्यक्ति हमारा प्रशिक्षक था। उसने अपने आर्ग्यूमेंट्स के जरिए विचार करने की क्षमता हमारी डेवलप करने का प्रयास जो वो करते थे, उसमें से थोड़ा विचार करने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी थी। आध्यात्म का मेरा बहुत अच्छा अभ्यास था उन दिनों में भी, आगे भी बढ़ता गया।
यानी आत्मा वगैरह ये सब आध्यात्मिक विषय है, ऐसी मेरी मान्यता थी, सब लोगों की होती है। जिंदा व्यक्ति जो है उसका आत्मा कैसे बाहर आएगा, उसको कैसे तृप्त करना है, उसके लिए कैसा श्राद्ध हो सकता है? मरे हुए व्यक्ति का ही आत्मा बाहर आ सकता है। मेरे पिताजी वहां जिंदा है, खाना खा रहे हैं और उनका श्राद्ध किया जा रहा है, ये कैसे हो सकता है? मैंने ये सवाल मां को पूछा। मां बोले तेरे समझ के बाहर की बात है, ये बातें तेरे को समझेंगे नहीं, आजकल तो बहुत दिमाग चलाता है। क्या बात हुई थी वो भी मुझे पता चली। एक दिन अचानक स्वामी विद्यानंद हमारे घर आए, हमेशा आते थे। आने के बाद कहे लग, कहने लगे, ज्ञाने, उन मेरे पिताजी का नाम ज्ञानेश्वर है। मेरे पिताजी को कहने लगे कि ज्ञानेश्वर जी बहुत बुरी बात होने वाली थी, होने वाली है, अगर मैंने कुछ नहीं किया तो कुछ ही दिन में आप मर जाओगे। आप पर किसी ने जारण मारण की प्रक्रिया की है, आपको मारने की पूरी तैयारी हो चुकी है। अब इन सभी चीजों पर हम लोगों का बहुत विश्वास था, पिताजी का भी बहुत विश्वास था। पिताजी बहुत डर गए। उनके साथ में, विद्यानंद स्वामी के साथ में जो एक लड़का आया था, मैं उसका नाम नहीं लूंगा क्योंकि उसको बदनाम नहीं करना चाहता हूं, मेरी किताबों में उसका नाम है। उस लड़के को कहा कि जा तू जहां, हमारे घर में बहुत बड़ा घर था, उसमें गैया जहां रखते थे, जिसको हम तबेला कहते हैं, छोटा सा गोठा मराठी में कहा जाता है, उस गोठे में जाओ, तबेले में जाओ और वहां आपको अमुक अमुक जगह पर कुछ चीजें मिलेगी, वो लेकर आओ। मेरे पिताजी और सब लोग उसके साथ में गए। उसने बराबर वहां से वो चीजें निकाली। उसमें कुछ हड्डियां थी, कुछ तंत्र मंत्र के साधन थे, नींबू वुंबू था। सब लोग बहुत डर गए कि ये जारण मारण प्रक्रिया का सब सामान यहां पर है, पिताजी मरने वाले हैं। फिर उन्होंने वहां पर एक खड्डा तैयार किया, मंत्र के आधार पर उनको सब जला डाला और उसको गाड़ दिया और कहा कि अब तुम्हारे पिताजी जो मरने वाले थे, यानी मुझे नहीं कहा, बाकी लोगों को कहा, मैं तो तब था नहीं, कि ये जो ज्ञानेश्वर जी मरने वाले थे उनको हमने बचाया है। अब इसको तृप्त करने के लिए, जो आत्मा मरने वाली थी उसको तृप्त करने के लिए पिताजी का श्राद्ध करना चाहिए। और मेरे पिताजी जो विनोबा जी के एक जमाने में सचिव रह चुके हैं, साम्योग जैसे एक विचारधारा लोगों तक पहुंचाने वाले एक फोर्टनाइटली के संपादक रह चुके हैं, वे अपना ही श्राद्ध जिंदा होते हुए करते हैं। और इसमें किसी को कोई अतार्किक बात नहीं लग रही थी, लेकिन मुझे ये बात बहुत अटपटी लग रही थी।
अब क्या करता, पिताजी के सामने तो कुछ चलता नहीं है। वैसे भी हमारे घर का वातावरण ऐसा था कि पिताजी के किसी बात को भी अपोज करना यानी बहुत बड़ा गुनाह था। माता पिता के लिए श्रद्धा रखनी चाहिए, उनकी आज्ञा सौ प्रतिशत अमल में लानी चाहिए, इस ढंग का वातावरण। विरोध करने का तो सवाल ही नहीं है। एक दिन मुझे आज्ञा हुई कि तुम्हें स्वामी विज्ञानंद को एक बहुत इमीडिएटली एक मैसेज देना है। अब मैं बहुत गड़बड़ी में था। हम कॉलेज में एक ड्रामा कर रहे थे, बहुत ही फेमस ड्रामा था, अश्रुंची झाली फुले नाम का ये ड्रामा वसंत कानेटकर जी का। उसमें मैं एक पार्ट कर रहा था हीरो का, और हमारे अध्यापक का बहुत आग्रह होता था कि समय पर आना चाहिए, इसलिए मैं आना का नहीं कर रहा था कि मुझे देरी हो जाएगी और फिर प्राध्यापक मुझे डांटेंगे। वो बोले मुझे मालूम नहीं है, मेरा नाम बता देना, काम बताया था इसलिए देरी हुई। स्वामी विद्यानंद को आपको ये मैसेज देना है। मैं गया वर्धा शहर में इंगोले चौक में भव देश पांडे, इनका घर भी था और वहां पर उनका, जिसको हम कहेंगे कि वहीं से वो अपना दवाखाना भी चलाते थे, अपनी डिस्पेंसरी भी चलाते थे। वहीं पर इसका स्वामी विद्यानंद का तब मुकाम था। वहां गया, बड़े पैमाने पर स्त्रियां नीचे बैठी हैं, सभी बिल्कुल जैसे शादी में आते हैं वैसी आई हैं, क्योंकि स्वामी विज्ञानंद जी का आदेश रहता था कि मेरे सामने आना है, मेरा दर्शन अगर तुम्हें प्राप्त करना है, मैं राजयोगी हूं, मेरे सामने प्रेजेंटेबल होकर आपको आना है। लंदन में पढ़े हुए थे, लंदन के डॉक्टर थे, प्रेजेंटेबल होकर आना है। और सभी स्त्रियां, वैसे भी स्त्रियों को प्रेजेंटेबल बनकर आना बहुत अच्छा लगता है, और महाराज का खास आदेश होने के बाद में जैसे शादी में जाते वक्त तैयार होते हैं वैसे तैयार होकर स्त्रियां आई थी। स्त्रियों की संख्या हमेशा बाबाओं के सामने ज्यादा होती है, यहां भी थी। जैसे ही मैं पहुंचा सभी लोग मुझे भी पहचानते थे। अभी छोटे गांव में सब एक दूसरे को पहचानते हैं। मैंने उनसे कहा कि मुझे स्वामी विद्यानंद जी को एक मैसेज देना है। एक स्त्री उनकी बहुत अच्छी भक्त थी, मैं नाम नहीं लूंगा, उसने मुझे कहा कि क्या मैसेज देना है मुझे दो, मैं महाराज को दूंगी। बोला नहीं, मेरे पिताजी ने कहा है कि डायरेक्टली उनको ही मैसेज देना है और किसी को नहीं देना है, इसलिए मुझे महाराज को मैसेज देना है। वो बोले अभी महाराज तो नहीं मिलेंगे क्योंकि महाराज ऊपर हैं, और उन्होंने कहा है किसी को ऊपर नहीं आने देने का। और वो बिल्कुल तैयार थी, जहाँ से जाने के लिए रास्ता था, सीढ़ियाँ थी, उसी के सामने वो खड़ी थी। उसके साथ में दो तीन और स्त्रियाँ खड़ी थी। मैं उनसे आग्रह कर रहा हूँ कि मुझे ऊपर जाना है, महाराज को मैसेज देना है, मुझे जाने दो। वो मुझे जाने नहीं देती थी। अब मैं 19-20 साल का लड़का, एक ज्यादा तो आग्रह कर नहीं सकता था, लेकिन मुझे हमेशा डर लग रहा था। अब उस वक्त डर लग रहा था कि मैंने अगर मैसेज ठीक ढंग से नहीं दिया तो फिर पिताजी मुझे बहुत पीटेंगे। वो मुझसे कह रहे थे कि तुम ऊपर क्यों नहीं जा सकते हो, इसका कारण बता रहे थे। वो मुझसे कह रहे थे कि महाराज अभी विठुला के रूप में हैं। विठुला यानी एक नाग, नाग के रूप में है और उनका ऊपर में खेल चल रहा है, <clears throat> इसलिए तुमने वहाँ नहीं जाना चाहिए। मैंने कहा नाग के रूप में हो, किसी के भी रूप में हो, सांप के रूप में हो, मैं जाऊँगा, उनको मैसेज दूँगा। उन्होंने मुझसे कहा और इंफॉर्मेशन दी कि वो अकेले नहीं है, वहाँ जो दूसरी देवी है वो देवी के रूप में है और दोनों का खेल चल रहा है, तुम ऊपर मत जाओ। मैंने कहा कि नहीं, मुझे तो मैसेज देना है। मुझे बार बार डर लग, डर लग रहा था कि मुझे पिताजी मुझे पीटेंगे और उनके मार को मैं बहुत डरता था। फिर उन्होंने कहा कि ऊपर तू गया तो वो तेज जो है तुझे सहन नहीं होगा, तू अंधा हो जाएगा। मैंने कहा कि मैंने अंधा हुआ, मैं अंधा हुआ तो भी मुझे चलेगा, लेकिन मुझे मैसेज देना है, मुझे पिताजी की मार नहीं खानी है। और मैंने उनको बाजू में कर दिया, धक्का दे दिया। वो जो पूरा का पूरी सीढ़ियाँ थी वो सीढ़ियाँ लकड़ी की थी और धड़म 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 करते मैं ऊपर चढ़ा। तब तक मैंने कभी भी किसी को नंगा नहीं देखा था, ना ही कभी नंगे व्यक्ति का चित्र देखा था। अब संस्कार ही उसी ढंग के थे। जैसे ही मैं ऊपर पहुँचा धड़ाम धड़ाम करते करते, तो मैंने देखा दो नंगे व्यक्ति एक दूसरे पर हैं। ये दृश्य तो कभी देखा नहीं था। देखते ही मैं हड़बड़ा गया, मुझ पर बहुत बुरा परिणाम हुआ। यानी सेक्स इस विषय के बारे में इतनी कम जानकारी थी कि एक बार मेरे घर में जो लोग रहते थे, पति पत्नी थे, टेनेंट थे, और मैं स्कूल में पढ़ने वाला बच्चा था, मुझे कुछ सामान लाने के लिए कहा गया था और मैं अचानक घुसता हूं तो वो पति पत्नी एक दूसरे को किस कर रहे थे। अब पति पत्नी केवल किस कर रहे हैं, पति पत्नी है, उनके घर में किस कर रहे हैं। केवल उन्होंने पूरी तरह से अच्छे ढंग से डोर बंद नहीं किया था। अचानक मैं घुस गया। मैं एक माह तक उन लोगों से मैंने बात नहीं की। गंदे लोग हैं, गंदा काम करते हैं। इन संस्कारों में पला बढ़ा। बाद में उन्होंने बहुत अच्छे ढंग से मुझे समझाया कि पति पत्नी में नॉर्मल है। फिर मैं नॉर्मल हुआ, उनसे बात करने लग गया। इसके लिए मुझे एक माह तक मैं उनसे बात नहीं कर रहा था। ऐसे संस्कारों का व्यक्ति जब मैं देखता है दो व्यक्तियों को उस पोजीशन में, क्या उस पर असर हुआ होगा, इसके आप अंदाज कर सकते हो। दोनों खड़े हो गए डरकर, धड़ाम धड़ाम मैं नीचे आया। जैसे ही नीचे आया, जितनी स्त्रियां अंदर में बैठी थी सब कहने लगे, तुझे पहले ही कहा था ना ऊपर में मत जा, देख देख क्या असर हुआ तुझ पर, अच्छा हुआ तू अंधा नहीं हुआ, वो तेज तू सह नहीं सकता है। अब मैं क्या बताऊं इनको, कैसे बताऊं इनको। सीधा मैं प्रैक्टिस में गया, मेरा मन नहीं लग रहा था, मैंने अपने अध्यापक से छुट्टी मांगी, सीधा घर चला गया। मां मिल गई सामने, और मेरे जीवन में मेरे माता पिता के सामने आवाज चढ़ाकर शायद मैंने पहली बार बात की। पिताजी तो थे नहीं, लेकिन मां के सामने। आज के बाद अगर ये स्वामी विद्यानंद हमारे घर में आया तो याद रखो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, उसकी तंगड़ियां मैं तोड़कर रखूंगा। मेरी मां को समझ में नहीं आ रहा था कि इतना अच्छा अपना बेटा, इतना आज्ञाधारक बेटा इस ढंग से कैसी बात कर रहा है, किस बात का मुझे गुस्सा आया है। बस इतना कहकर मैं एकदम से बाहर निकल गया, इधर उधर घूमने लग गया, बहुत अस्वस्थ हो चुका था। फिर ये अस्वस्थता मैंने अलग अलग ढंग से व्यक्त करने का प्रयास किया। हमारे गांव में जो तरुण भारत के एक प्रतिनिधि थे, तरुण भारत हालांकि आरएसएस का पेपर है, आगे चलकर इस पेपर में मैंने काम किया। उस तरुण भारत के प्रतिनिधि तक ये बात की भनक लग गई। मैं इधर उधर बोलने लग गया था, जिनके सामने बोलना संभव है उनके सामने बोलने लग गया था, ये भनक उन तक पहुंच गई। उन्होंने फिर जानकारी निकाली, उन्होंने कुछ आर्टिकल्स लिखे। ये जो न्यूज़ छप के आई या फिर आर्टिकल उनके ऊपर छप के आया, उसके बाद में स्वामी विद्यानंद के बारे में बहुत अलग अलग ढंग से हमारे गांव में चर्चा होने लग गई। फिर उन्होंने वर्धा छोड़ दिया।
वर्धा छोड़कर वो खापरी नाम की एक जगह है जहां एक बहुत बड़े सर्वोदयी कार्यकर्ता है, उनका नाम मैं नहीं लूंगा, उनकी एक बहुत ही सुंदर बेटी, ब्रह्मचारी बेटी, उस आश्रम में जाकर वो रहने लग गए।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल shyam manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।